नमस्कार दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चानल दे ट्रेड़ बूल ऑफिशल में इस लेवल के आसपास यहां पर एक लेवल अच किया और इसी लेवल से मार्केट में एक रिजेक्शन देखने को मिली और इमेरेटली मार्केट यहां पर नीचे की दरफ यहां पर चल पड़ा दोस्तों यहां जैसे ही मार्केट 39,440 इन लेवल के आसपास आता है मार्केट में फिर से एक पुल बैक देखने को मिलता है और वापिस से हम 39,640 के लेवल पर यहां पहुंच जाते हैं फिर से मार्केट नीचे की तरफ जाता है दुबारा पुल बैक लेता है डब्री बैक बनता है और मार्केट के अंदर एक अच्छा खासा उपर की दरफ रिक आउट देखने को आपको मिलता है इसके बाद दूस्तों मार्केट ने यहां पर डबल टॉप बनाया डबल पॉल देखने को मिला जिसको हमने ताफी हथ तक क्याप्चर भी किया कि क्लोजिंग दिनकी हमें मिली है 39,395 लिवल्स के असपास अब बात करते हैं कि मंडे को मार्केट कहां पर उपन हो सकती है उसके लिए सबसे फेले ग्लोबल मार्केट का देखना बहुत जारा जरूरी है और गलोबली अगरें बात करें डाव जोन की तो डाव जोन्स फ्राइडए के दिन तक्रीबन 132 पॉंट में बंद हुआ है नांस्टेक यगर हम बात करें जो ब्रॉडड इंडिक्स है और अगर हम यहां पे प्वर इंडिक्स की बात करते हैं तो वह भी यहां पर प्लस देखेंगे तो आपको एक positive opening देखने को मार्केट में मिल सकती है इक आप देखने को मिल सकता है तकरीबन से अपना 500 से 200 पॉइंट के पीछ मार्केट आपको somewhere around 39,600 से लेकर 39,640 इस रेंज में कहीं पर opening एक आपको देख सकती है इसकी एक काफी high possibility रहेगी तो दोस्तो हमारे levels क्या होंगे हम वेट करेंगे market के अंदर 39,720 levels को break करने की अगर इसके उपर market sustain करती है तो तब ही हम यहाँ पर call के position बेड़ में पैटना पसंद करेंगे टार्गेट के रूपर की तरफ 39,800 और 39,850 तक के भी रह सकते है अब गाप opening के बाद अगर market यहाँ से reject करती है तो दोस्तों आपको याद अखना है जैसे ही market 39,520 के level तोड़ेगी तो इसके नीचे हम एक put की position देखना पसंद करेंगे और जो टार्गेट नीचे की तरफ होंगे वो 39,400 और फिर 39,300 तक के भी इंट्राडे में हो सकते हैं तो उमीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आई है तो लाइक करेंगे तो जल्दी मिलेंगे अग्मी वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते थैंक यू और बाई